हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे दाल के मगोड़े जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। और दाल के मंगोड़ों में अगर आप ये सारी चीज़ें डालते हैं तो आपके मंगोड़े जो हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और इतने स्वादिष्ट बनेंगे कि आप इस तरह से आप बार बार बनाना पसंद करोगे। तो चलिए देरी ना करते हुए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इनके लिए मैंने जो है हरी मूंग की दाल को रात भर के लिए भिगो दिया था और सुबह मैंने इसको धोकर इसके छिलके निकाल दिए हैं। और हरी मूंग के दाल के मंगोड़े ही यहाँ पर स्वादिष्ट बनते हैं। आप जब भी मंगोड़ी बनाएं तो यहाँ पर हरी वाली मूंग की दाल का ही इस्तेमाल करें। आप चाहो तो पीली वाली दाल भी ले सकते हो, पर उसके मंगोड़े इतने टेस्टी नहीं बनेंगे। उसके बाद मैंने इसको धोकर एक चलनी में इस तरह से कपड़े को बिछा कर रखा है। इससे क्या होगा कि हमारी दाल अच्छी तरह से सूख जाएगी और जो भी इसमें से पानी निकलेगा वो नीचे कपड़े में जाएगा और ये पूरी तरह से सूख जाएगी। तो इस तरह से हमें इसको रख लेना है और कुछ देर के लिए इसको हमें इस तरह से हल्का सा जो है सुखा लेना है। आप चाहो तो हल्का सा इसको धूप में भी रख सकते हो या पंखे के नीचे भी रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है जार और जार में एक चम्मच यहाँ पर हम जीरा डालेंगे और यहीं पर हम जो है एक टमाटर इसमें डाल देंगे। टमाटर को हमें इस तरह से टुकड़ों में काट कर डालना है। तो यहाँ पर इस तरह से हम टमाटर को डाल लेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम इसमें जो है हरा धनिया डालेंगे और यहीं पर साथ में हम तीन चार हरी मिर्च इसमें डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर तीन चार लहसुन की कलियों को मैंने डाला है और अब यहीं पर हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालकर हम इसको जो है पीस लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको जो है पीस लिया है और इस तरह की चटनी बनकर तैयार हो गई है। इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और ये लीजिए हमारी चटनी यहाँ पर बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम जो है दाल को भी देख लेते हैं। हमारी दाल भी यहाँ पर ये देखिए अच्छी तरह से जो है सूख गई है, मतलब हल्की सी यहाँ पर हमें इसको फरेरा सा कर लेना है। इससे हमारी दाल जो है पकौड़े के लिए बिल्कुल भी गीली नहीं होगी और इस तरह से ऑयल भी आपका बहुत ही ज़्यादा कम लगेगा और गीली दाल में ऑयल बहुत ही ज़्यादा लगता है। उसके बाद इसको हम जो है एक जार में डाल लेते हैं। अब यहीं पर हम इसमें जो है कुछ चीज़ें डालेंगे। तो अदरक को मैंने इस तरह से छोटा छोटा करके इसमें डाला है और यहीं पर साथ में आठ दस लहसुन की कलियों को भी मैंने इसमें डाला है। उसके बाद एक चम्मच हम इसमें जो है जीरा डाल देंगे। अब हम इसको जो है पीस लेंगे। तो यहाँ पर ध्यान रखना है बिना पानी डाले ही इसको पीसना है। तो मैंने यहाँ पर इसको पीस लिया है और इस तरह की दाल पिसकर तैयार हो गई है। इसको हमें हल्का सा दरदरा ही पीसना है। तो चलिए इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने दाल को जो है एक बाउल में निकाल लिया है। अब यहीं पर हम इसमें डालेंगे खूब सारी कटी हुई बारीक हरी मिर्च, साथ में ही खूब सारा हरा धनिया भी हम इसमें डाल देंगे। धनिया और हरी मिर्च इसमें आप ज़्यादा ही डालिए। उसके बाद एक चम्मच यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ, आप इसकी जगह पर पिसी हुई भी डाल सकते हो। और इसके बाद में यहाँ पर स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाल देना है। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप जो है चम्मच से भी मिक्स कर सकते हो, पर हाथ से ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं हाथों से ही इसको मिक्स करूँगी। आप यहाँ पर ध्यान रखिए कि नमक जब ही डालिए जब आपको जो है मंगोड़े बनाने हो, तो तुरंत की तुरंत ही आप नमक डालिए। पहले से नमक डालकर मत रखिए, नहीं तो नमक पानी छोड़ देगा और आपकी दाल जो है ढीली हो जाएगी और बनाने में भी आपको जो है इसको परेशानी होगी। तो यहाँ पर मैंने इसको जो है अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब जो है हम इनको बनाते हैं। तो कढ़ाई में मैंने ऑयल अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। यहाँ पर मैंने सरसों का ऑयल डाला है। सरसों के ऑयल में मंगोड़े बहुत ही अच्छे बनते हैं। उसके बाद इस तरह से हम जो है थोड़ी थोड़ी दाल लेंगे और इस तरह से हमें छोटे छोटे से मंगोड़े इसमें डाल देना है। साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा जैसा भी रखना चाहो वैसा रख सकते हो। और इस तरह से हमें इनको जो है डाल देना है और डालने के बाद में अच्छी तरह से इनको जो है सेकने देना है। जब ये अच्छी तरह से सिक जाएंगे तब हम इनको जो है इस तरह से पलट देंगे। तो यहाँ पर एक साथ में बहुत सारे मंगोड़े आप सेक सकते हो। और उसके बाद इस तरह से हम जो है इनको पलट देंगे और उलट पलट कर हम अच्छी तरह से इनको जो है सेक लेंगे। तो यहाँ पर जो है उलट पलट कर ये देखिए इस तरह से हम सेकेंगे और बढ़िया सा ब्राउन कलर आने तक हम इनको जो है सेक कर तैयार करेंगे। आप यहाँ पर जो भी ऑयल खाते हो वो इसमें डाल सकते हो। तो यहाँ पर इस तरह से अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक हम इनको जो है सेक कर तैयार करेंगे। और यहाँ पर इस तरह से चलाते हुए उलट पलट कर सेक कर तैयार कर लेंगे। और इस तरह से जब बढ़िया तरीके से सिक जाएंगे तब हम इनको इस तरह से ऑयल में से निचोड़ कर निकाल लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम जो है इनको निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मंगोड़ों को सेक कर तैयार कर लिया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट ये बनकर तैयार हुए हैं। और यहाँ पर गर्मा गर्म मंगोड़े बनकर तैयार हैं। इनको हरी चटनी के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ये बनकर तैयार होते हैं। सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे और इनका टेस्ट जो है इतना बढ़िया होता है कि एक बार आपने बना लिए तो बार-बार इसी तरह से आप बनाना पसंद करोगे। एक बार बनाकर ज़रूर देखिए।
और एक बार इस तरह से अगर आप मंगोड़े बनाओगे तो खाते ही रह जाओगे, पर आपका मन नहीं भरेगा। तो मेरे कहने पर एक बार इस तरह से आप मंगोड़ों को बनाकर ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आपको ज़रा सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.